नमस्कार, एनबीसी 24 देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अभिषेक। देखिए, बिहार में लगातार युवाओं को रोजगार दिया जा रहा है, इसी को देखते हुए शिक्षक अभ्यर्थियों की लगातार बहाली हो रही है। ऐसे में फर्स्ट फेज और सेकंड फेज की बहाली खत्म हो गई, अब जाकर थर्ड फेज की बहाली होनी है। लेकिन इससे पहले एक बड़ा अपडेट, बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है, जहां यह बताया जा रहा है कि अब जो bpsc के द्वारा परीक्षा में अभ्यर्थी बैठेंगे, जिन जिस तरीके से उनको तीन बार मौका दिया गया था, तीन बार बैठने का मौका दिया था, अब जाकर कहीं ना कहीं समय अवधि को बढ़ा दिया गया है और पांच बार मौका देने की बात कही जा रही है। अब जाके कहा जा रहा है कि जिस तरीके से जो डीएलएड बीएड धारक डिग्री वाले अभ्यर्थी हैं, वो कहीं ना कहीं एसटीटी सीटेट पास जो अभ्यर्थी हैं, वो अब जाकर कहीं ना कहीं पांच बार बैठ सकेंगे। ऐसे में तीन बार मौका दिया जा, गया था और इसको लेकर अभ्यर्थियों के द्वारा कई सारी मांगे की जा रही थी। कहा यह जा, यह जा रहा था कि तीन से मौका बढ़ाकर पांच बार किया जाए, तो वहीं अब जाकर कहीं ना कहीं बड़ी अपडेट सामने निकल के आई है, जहां यह बताया जा रहा है कि पांच बार शिक्षक अभ्यर्थियों को कहीं ना कहीं मौका दिया गया है। तो वहीं इस वक्त की बिहार से शिक्षक बहाली से जुड़ी यह बड़ी खबर है। बता दें आपको कि जिस तरीके से एनबीसी 24 लगातार शिक्षक अभ्यर्थियों की आवाज उठाते रहता है, तो वहीं लगातार एनबीसी 24 कहीं ना कहीं यह बात कहते हुए नजर आ रहा था कि जिस तरीके से अभ्यर्थियों की बहाली है, इसको देखते हुए समय अवधि में बढ़ोतरी की जाएगी। तो वहीं अब जाकर कहीं ना कहीं एनबीसी 24 के खबर का असर दिख रहा है। तो वहीं यह साफ अब जाकर खबर सामने निकल के आ रही है, जहां वह बताया जा रहा है कि bpsc में बहाल होने वाले अभ्यर्थियों को कहीं ना कहीं पांच बार मौका दिया जाएगा। अगर फर्स्ट फेज की बहाली में जिन अभ्यर्थियों को नहीं हुआ, सेकंड फेज की बहाली में जिन अभ्यर्थियों को नहीं हुआ, वो थर्ड फेज, फोर्थ फेज और फिफ्थ फेज की बहाली में बैठ सकते हैं और बिहार के शिक्षक बन सकते हैं। तो फिलहाल बता दें आपको कि बहाली में अधिकतम पांच बार बैठ सकेंगे अभ्यर्थी, यह बताया जा रहा है। ऐसे में मौका गंवाने का कहीं ना कहीं सभी को सता रहा था लगातार डर, और इसको लेकर अभ्यर्थियों के द्वारा कई सारे सवाल उठाए जा रहे थे। कई अभ्यर्थियों के लिए कहीं ना कहीं ट्री थ्री था आखिरी मौका, सरकार ने अवसर बढ़ाने के लिए कहीं ना कहीं फैसला लिया है और लाखों लाख अभ्यर्थियों को जल्द राहत मिलने को लेकर बड़ा अपडेट सामने निकल के आया है, जहां प्राइमरी से लेकर उच्च माध्यमिक तक के लिए मौका दिया गया है शिक्षा विभाग के द्वारा। तो वहीं शिक्षा विभाग ने कहीं ना कहीं बड़ी जानकारी दी है, जहां पर यह बताया जा रहा है कि जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं, इसको देखते हुए उनको पांच बार मौका दिया जाएगा। तो यानी फर्स्ट फेज की बहाली में जो अभ्यर्थी बैठे हैं, सेकंड फेज में जिनका नहीं हुआ है, थर्ड फेज में अगर नहीं पास करते हैं तो उनको और भी मौका मिलेगा। तो वहीं देखा जाए तो पांच बार यानी जो भी अभ्यर्थी हैं उनको बैठने का मौका दिया जाएगा। तो फिलहाल शिक्षक अभ्यर्थी जो है इस वक्त का बड़ा अपडेट सामने निकल के आया है जो आपको हमने बताया है। और भी तमाम खबरों के लिए एनबीसी 24 के साथ बढ़ रहे हैं। कैमरे के पीछे हमारे सहयोगी अमित हैं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को लाइक करें। बहुत बहुत धन्यवाद।